हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे NW versus DG Dream11 stats plus info, यानी कि नॉर्दर्न वॉरियर्स और डेक्कन ग्लेडिएटर्स के बीच में जो ADT T10 match six है, यानी abu dhabi t10 का मैच सिक्स। उम्मीद करता हूँ कल के मैचेस आपके बहुत अच्छे थे, बहुत मज़ा आया, फोरकास्ट डे था कल। उम्मीद करेंगे और भी हम अपने ऐसे ही बनाएं। ये मैच वन था, उम्मीद करता हूँ आपने इस मैच में बढ़िया किया था। आपको टीम दिखा देता हूँ, वही टीम है क्या जो मैंने आपको दी थी, बिल्कुल वही टीम है। प्रिटोरियस को वीसी करना बहुत बड़ा डिफरेंशियल मूव था, पथिराना और हॉवल को लेना अच्छा मूव गया। ऑब्वियसली यहाँ पे हम बल्लेबाजी में और बेहतर कर सकते थे, लेकिन मैक्सिमम लोग एवन लुइस और मोइन अली के कॉम्बिनेशन से आए थे सीवीसी, जो काफ़ी गेम में चेंज किया। इनफैक्ट एवन लुइस और शाकिब थे मैक्सिमम लोगों के सीवीसी। मैच टू तो भाई फुल ऑन बहुत बढ़िया था और सारे कॉन्टेस्ट मैंने विन किया और मैं यही उम्मीद करूंगा आपने भी विन किया हूं। मैं हर एक कॉन्टेस्ट आपको दिखा देता हूं, आपके सामने ही है, काफ़ी अच्छा इसमें मैंने विनिंग कर लिया था। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे हमारी टीम में क्या आ, मैंने रखा हुआ था, वही टीम है क्या जो आपको दी थी, बिल्कुल। इमाद वसीम को कप्तानी देना जब इतने बड़े बड़े बल्लेबाज खेल रहे हैं, नाइन्टी परसेंट जनता जो मेरे सामने थी राइली रसो कैप्टन लाई थी, या फिर आपको बता दूं कि ब्रावो को वीसी देना चलो नहीं चला, लेकिन यही डिफरेंट मूव होती है। दो ओवर उनके डेथ में आए थे, एक कैच भी काफ़ी क्लोजली रह गया था, बट कोई बात नहीं, मैच हमारा गया, सारे के सारे कॉन्टेस्ट जीते। अपन को मेन तो एम यही है ना कि जीतना था, तो सारे कॉन्टेस्ट आ गए। और ये मैच मैंने आपको कम खेलने को बोल दिया था, एक्चुअली इस मैच में कोई स्टार कंटेंडर मुझे दिख नहीं रहा था टीम में, प्लस मेरे को यहाँ पे अकेले हुसैन टीम में चाहिए था रामपॉल की जगह, बस वही मैंने चेंज नहीं किया। उसके बावजूद मैं क्यों जीता, कप्तान अच्छे, वाइस कप्तान बहुत अच्छे, James Fuller excellent, Carlos Brathwaite भी काम आ गए, बल्लेबाज भी हमारे चल गए, चौदह पॉइंट, लेकिन तब भी काफ़ी अच्छा कर गए। काफ़ी लोगों के कप्तान थे मलान यहाँ पे, जिस वजह से लोग रह गए। गारंटी मैं विन की कभी नहीं लेता, लेकिन एक चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ, जो मेरी टीम रहेगी मैं वही आपको दूंगा, ना मैं कभी आपसे पैसे मांगूंगा। मेरे हिसाब से करेक्टर is the, अभी मैं एक वीडियो देख के आ रहा था, भगवान राम के ऊपर वो थी, उसमें राम और रावण के कंपैरिजन में कहा गया था रा, कि रावण जो थे इतने ज़्यादा बुद्धिमान थे राम से, हर चीज़ में आगे थे राम भगवान से, लेकिन कहाँ पीछे थे, वो थे करेक्टर में पीछे, और वही चीज़ भारी पड़ गई। तो करेक्टर बहुत ज़रूरी चीज़ है दोस्तों, जो इस फील्ड में मेंटेन करना और अपने आप से ट्रुथफुल रहना, ऑनेस्ट रहना बहुत मुश्किल है। वही मैं कोशिश करता रहूँगा यहाँ पर कोई गलत चीज़ आपके साथ ना करके। तो मैं आपको हमेशा यही बोलता हूँ, मेरी वीडियो देखो, लेकिन हमेशा अपनी भी दिल दिमाग लगाओ और बेस्ट से बेस्ट करने की कोशिश करो। गारंटी मैं किसी चीज़ की नहीं देता और ना कभी दूंगा कि हम जीतेंगे ही, यही होगा। बेस्ट देने की मेरी गारंटी ज़रूर है लास्ट मोमेंट तक। अब दोस्तों कल मैच भी शुरू हो गया था, एक ओवर अगर आपको पता हो पूरा हो गया था मैच स्टार्ट होने से पहले ही, डेडलाइन से पहले ही पहला ओवर हो गया था, जिसमें पॉल स्टर्लिंग ने आठ नौ रन भी कर दिए थे। तो मैंने आपको वो भी एक एक बॉल बताई थी कि क्या क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ का फ़ायदा उठाओ, टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, दो लाख बाईस हज़ार लोग जुड़ चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, टॉप के कमेंट में मैंने लिंक दिया हुआ है। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो, वेरीफाइड cric11forecast के नाम से मिलेगा आपको।
बेस्ट रहेगा डिस्क्रिप्शन से आओ, क्योंकि मेरे नाम पे पैसे मांगने वाले बहुत हैं, तो कभी भी किसी को पैसा मत दो। अब ये हो गया लेक्चर कंप्लीट, अब हम करेंगे मेन बात। शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी जो ट्रैक है, अच्छा बाउंड्री सरफेस है, सीधी बाउंड्रीज छोटी हैं लेकिन साइड वाली बाउंड्री बड़ी है, स्पेशली एक साइड की, एक साइड छोटी है एक साइड बड़ी है। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे रन्स कम हो रहे हैं, क्यों? रिसेंटली अगर आप देखोगे वैसे हंड्रेड क्रॉस हो रहे हैं हर मैच में लगभग, लेकिन थोड़ा सा चेजिंग में रन्स कम हो रहे हैं। आप हर मैच में देख लो यार, पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम को एडवांटेज रहा है, वो जीती है। ट्रेंड चेंज होने में टाइम नहीं लगता, लेकिन अभी तक ये कहानी रही है। पचपन में से जो विकटें हैं अड़तीस फास्ट को, तेरह स्पिन को। पीयूष भाई स्पिन को उतनी खास विकेट तो नहीं मिली, स्पिन को आपको लग रहा है दोस्तों खास विकेट नहीं मिली, क्योंकि अगर आप मैच देखोगे स्पिन ही काम आ रहा है। अकील हुसैन के यहाँ पे दो ओवर अगर आपने देखे वही काम आए, सिकंदर रजा के ओवर काम आए, उनमें रन नहीं पड़ रहे, तो टीम स्पिन को भी अच्छे से यूज़ कर रही है। अब यहाँ नॉर्दर्न वॉरियर्स की टीम आपने देखा, ये एक मैच खेले, Lyth, Kennar Lewis, Usman Khan, team ने बढ़िया किया, लेकिन भाई लास्ट में जाके मैच हार गए। Rovman Powell, Sherfane Rutherford, Usman Khan, इन पे टीम ने काफ़ी रिलाई किया। ओपनर्स में एडम लाइथ अच्छे हैं, केनार्ड लुइस इनकंसिस्टेंट हैं, बट वही बात आ जाती है, विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, जब विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं लास्ट मैच में ही देख लो दो कैच कर लिए तो काम आ जाएंगे। जुनैद सिद्दीकी ने दो ओवर किए, दो विकेट निकाले, जिससे पांचवा और नौवां ओवर था। सातवां और दसवां ओवर किया था वेन पार्नेल ने, डेथ बॉलर हैं, इंपॉर्टेंट हो गए आपके लिए। एक बॉलर मोहम्मद इरफान जो फर्स्ट फुल से बॉलिंग करते हैं, पाकिस्तानी बॉलर हैं, आपको पता है भाई, ये बॉलर मुझे खतरनाक लगता है, ये विकेट ले जाता और लेता तो दो तीन लेता है। राइली रूसो की भी विकेट इन्होंने ली, ध्यान रखना। बाकी अभिमन्यु मिथुन है, मार्क दयाल है और यहाँ लियाम डॉसन। मार्क दयाल को दूसरा ओवर मिला था मैच का, लियाम डॉसन को मिडल में मिला था। सरप्राइजिंगली इन दोनों से एक और ओवर करवाया नहीं गया। मार्क दयाल को बहुत टफ कंडीशंस में पावर प्ले में ओवर दे दिया था बेंटन के आगे, ठीक है। सो ये चीज़ अगर आपने देखी हो टीम में इनके बॉलर्स को देखते हुए मेरे को जो दिख रहा है पार्नेल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो बल्लेबाजी में मुझे दिख रहा है इनके रोवमैन पॉवेल, रदरफोर्ड इंपॉर्टेंट है। उस्मान खान जरूर नंबर तीन पे है, वो भी अच्छे खिलाड़ी है, लेकिन लियाम डॉसन, मार्क दयाल से आप बेहतर उम्मीद कर सकते हो। प्लेयर बढ़िया है, यूजेज उतना नहीं मिला। नौ नॉर्दर्न वॉरियर के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, इसमें हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड है, आप किसी भी प्लेयर का रिकॉर्ड देखना चाहो तो देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मार्क दयाल उनतीस मैच में सत्ताईस बार बल्लेबाजी करी टी ट्वेंटी में, चार सौ छियालीस रन, सत्रह एवरेज, एक हाफ सेंचुरी, आठ विकेट भी हैं दोस्तों, ठीक है। ये चीज़ अगर आपने देख ली हो, आप ऐसे ही किसी भी प्लेयर का स्टैट्स रीड कर सकते हो। ये लास्ट ईयर के स्टैट्स है, जहां इनके लिए Rovman Powell, Kennar Lewis, Sherfane Rutherford top scorers रहे थे, जो विंडीज़ के प्लेयर हैं। दयाल भी इनफैक्ट विंडीज़ के ही हैं, चारों अच्छे रहे थे, ठीक ठाक रहे थे। उदाना, हसरंगा और मिथुन भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। विकेट्स में हसरंगा, दयाल, अमृत, रियाज एमरिट के अलावा आपको बता दूं अभिमन्यु मिथुन भारत के ही हैं, कर्नाटका से बिलोंग करते हैं, इंडिया के लिए टेस्ट मैच भी खेल रखे हैं और इसी उदाना है। Then Deccan gladiators की प्लेयर्स प्रोफाइल आप देख लो, हर एक प्लेयर का रोल इसमें भी है। टीम में रसल नहीं खेले थे, रसल के ऊपर मुझे ज़्यादा न्यूज़ नहीं है। अगर एंड्रे रसल खेलते हैं, एंड्रे रसल बॉस हैं, उनको टीम में रखना पड़ेगा, उनके बिना तो जाएंगे नहीं। लेकिन दोस्तों टॉम कोलर कैडमोर तेरह रन, जीरो will Smeed, इनके टॉप ऑर्डर से बेहतर परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट करता हूँ। डेक्कन ग्लेडिएटर्स की टीम बढ़िया है। पुरान ने सेवेंटी सेवन not out किए। डेविड वीज और ओडियन स्मिथ हैं, बॉलिंग में पांच अच्छे विकल्प हैं, फिर वीज और ओडियन का सपोर्ट है। सो ऑप्शंस बहुत है। सुल्तान अहमद एक गेम चेंजर प्लेयर मुझे दिख रहे हैं इस मैच के लिए, बढ़िया बॉलिंग कर लेते हैं। शमजी हैं, जॉश लिटल, जहूर खान और टॉम हेल्म।
एक चीज़ जो टॉम हैम को बहुत इंपॉर्टेंट बना देता है, इनका आठवां और दसवां ओवर डेथ में आके बॉलिंग कर सकते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। जहूर को भी डेथ में ओवर मिला था एक, जो नाइन्थ ओवर था। शमजी ने एक ओवर डाला, बढ़िया था, फोर्थ ओवर था मैच का। लिटल ने दो ओवर किए, सुल्तान अहमद ने दो ओवर किए, डेविड वीज ने एक ओवर किया, ठीक है। अब डेक्कन ग्लेडिएटर्स की आप पूरी प्रोफाइल देख रहे हो, हर एक प्लेयर का इसमें मैंने रोल डाला हुआ है, हर एक प्लेयर का आपको मैंने प्रोफाइल दिखा दिया कि क्या करते हैं। लेकिन अब फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, मान लो आप किसी का रीड करना चाहते हो, मान लो वो है will Smith, पचपन मैच, चौवन इनिंग्स, चौदह सौ इकहत्तर रन, उनतीस पॉइंट चार एवरेज, एक शतक, आठ अर्धशतक हैं दोस्तों। लास्ट ईयर के टॉप विकेट टेकर ओडियन ने ओवर ही नहीं डाला, ठीक है, इतने बॉलिंग विकल्प हैं। सुल्तान अहमद मेरे को गेम चेंजर दिख रहे हैं, चाहे लास्ट ईयर उतने अच्छे नहीं थे। बाकी बल्ले में वही वीज, ओडियन, रसल, कैडमोर, वही नाम दिखेंगे आपको। कैडमोर एक्चुअली एक डिफरेंशियल कैप्टन ऑप्शन भी है, लेकिन थोड़ा हाल ही में फॉर्म अच्छा नहीं रहा उनका। द हंड्रेड में भी एक दो ही सॉलिड नॉक आए थे, बड़े नहीं आए थे। दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ मैन डाउनलोड नहीं करी है, आप ट्वेल्थ मैन भी डाउनलोड कर सकते हो, अच्छी एप्लीकेशन है। यहाँ आपको लोअर एंट्री फीस मिल जाती है बाकी ऐप्स के मुकाबले में, जो आपको एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज देता है। स्मॉल लीग पर्टिकुलरली अगर आप हेड टू हेड खेलते हो उसमें आपके लिए काफ़ी बढ़िया है, ट्राइबल रहेगी आपके लिए। रेफर कोड रहेगा फोरकास्ट टी एम, जिसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दोस्तों दे रखा है। अगर आपने डाउनलोड नहीं करी आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, लिंक मैंने डाला है डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों यदि आप देखेंगे विकेट कीपिंग में ऑप्शंस आपको दोनों ही अच्छे प्लेयर मिल जाएंगे, निकोलस पुरान और Kennar Lewis. Hamdan Tahir local player है, रिकॉर्ड ठीक है, लेकिन मैं उनको प्रेफर नहीं करूंगा, वो खेलते हैं तो भी। सो बेसिकली आपके लिए बचे निकोलस पुरान और केनार्ड लुइस। निकोलस की लास्ट इनिंग्स ब्रिलियंट थी एंड टाइमली इनिंग्स थी यार, बहुत ही ज़्यादा अच्छे टाइमिंग उसमें मुझे देखने को मिल रही थी, तो कहीं ना कहीं मैं इनको ज़रूर रखूँगा। कुछ एजेस भी इनके फेवर में गई, but that happens in T ten leagues, ठीक है। और केनार्ड लुइस ओपनिंग पे हैं, लेकिन मैं इनको इनकंसिस्टेंट मानता हूँ। आज भी मैं इनमें और लाइथ में डाउटफुल था, मैंने उनमें से लाइथ को छोड़ा, बट मेरे को दोनों ही लेने का मन नहीं था, बट एक दोनों ओपनर में से दोनों को छोड़ देंगे तो रिस्क हो जाएगा, तो यही प्रॉब्लम है। Lyth is more consistent, but इनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा एडम लाइथ का, ठीक है। नाउ बल्लेबाजी में रोमन पॉवेल को मैं सिलेक्ट करूंगा, बढ़िया हार्ड हिटर हैं, फॉर्म भी अच्छा है, वेस्ट इंडीज़ के नए नवेले कैप्टन है, अभी पुरान ने स्टेप आउट किया, आज पॉवेल स्टेप अप कर चुके हैं वेस्ट इंडीज़ के कैप्टन के तौर पे। सो ये मैच जो actually former captain versus current captain के बीच में, तो टेम्परेचर हाई होंगे और बेस्ट परफॉर्मेंस देना चाहेंगे। टॉम कोलर कैडमोर मेरी डेफिनेट सेकंड पिक है भाई, क्योंकि ओपनिंग पर आते हैं एंड आपके लिए बहुत अच्छे विकल्प हैं, डेफिनेट आप इनको टीम में चूज करो। बाकी यहाँ पे उस, उस्मान खान है, लोकली यूएई के लिए बहुत खेले हैं, जिन्होंने यूएई क्रिकेट को फॉलो किया। रमी शहजाद नाम के प्लेयर थे, उस्मान खान नाम के प्लेयर थे, शहमान अनवर जो कि एक वर्ल्ड कप में बहुत बढ़िया भी खेले थे। ये ही मिडल ऑर्डर फॉर्म होता था यूएई का, उनमें से एक इंपॉर्टेंट खड़ी थे उस्मान खान, ठीक है। बाकी शेरिफन रदरफोर्ड है, मुझे लगता है कि हार्ड हिटर बड़े हैं, आप डेफिनेट ट्राई कर सकते हो। और ये कुछ नहीं पता लगता, कैचेस भी दो तीन ले लेते हैं, बहुत तगड़े फील्डर हैं। एडम लाइथ को मैंने सिलेक्ट किया है दोस्तों ओपनिंग के तौर पे, ठीक है। आप इनको चाहो ड्रॉप भी कर सकते हो, इनको चाहो ले भी सकते हो, हाल ही में फॉर्म अच्छा नहीं रहा। सुरेश रैना टू डाउन आ रहे हैं, जिस वजह से मैं नहीं ले रहा, वन डाउन के प्लेयर हैं, लास्ट मैच में सीधा पुरान वन डाउन आए थे। Then will Smeed है, ये भी ओपनिंग पे आपको दिख जाएंगे। ये टेक्निकली अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन मेरे को लगता है कई बार विकेट दे देते हैं बहुत ज़्यादा तेज़ी के चक्कर में, तो ऐसा नहीं है ख़राब है, टेक्निक अच्छी है, बट वही बात आ जाती है, कई बार थोड़ा सा जल्दबाजी कर बैठते हैं। जेसन रॉय की दोस्तों लगता है अवेलेबिलिटी हो गई है, मैंने एक्चुअली लाइनअप में नाम मिस कर दिया बाई चांस, तो आप ये मत समझना नहीं खेलेंगे, हाई चांस है खेलने का। तो डेक्कन ग्लेडिएटर्स के हो सकता है विल स्मिथ की जगह सीधा जेसन रॉय आए, और Jason Roy oh by boy he is in my team. क्यों भाई? प्लेयर अच्छे हैं, थोड़ा सा आप कह सकते हो फॉर्म रिसेंट में अच्छा नहीं रहा, बट ये टी टेन लीग है भाई, और ये जो स्टेडियम्स है इसमें रॉय जैसा प्लेयर तगड़ा बन सकता है। एडम होजे और कर्टिस कैम्फर को मौके नहीं मिले तो ध्यान नहीं देंगे। Curtis Campher is one of my favourite players, आपको पता होगा, बात भी कर रखी है मैंने उनसे, लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि आप सबको फिट नहीं कर सकते, स्पेशली जब वो खेल ही नहीं रहे, ठीक है। ऑलराउंडर्स में Odean Smith very good allrounder, last match में बॉलिंग सेक्शन में थे, ओवर नहीं मिला, इनको ऑलराउंडर में डाल दिया। अब बॉलिंग ही नहीं मिल रही तो भाई प्रॉब्लम है। डेविड वीस को एक ओवर मिला, पिटाई करवा दी, थ्री डाउन बल्लेबाजी आए थे, फोर डाउन ओडियन स्मिथ आए थे। रसल लास्ट मैच खेले नहीं, otherwise number one choice allrounder की। लियाम डॉसन ने एक ओवर किया, फोर डाउन फाइव डाउन बल्लेबाजी दे देंगे। वलीदो हसरंका का मैच आज अफगानिस्तान से है, श्रीलंका अफगानिस्तान। मार्क दयाल भी ठीक प्लेयर हैं, एक ओवर मिला, फाइव डाउन बल्लेबाजी मिली। इसीरू उदाना और यहाँ पे मलिक साहब है, इनमें से भी मैं किसी को प्रेफर नहीं करूँगा। बेसिकली ऑलराउंडर में एक प्लेयर तो हमें लेना ही है, अगर रसल खेलेंगे तो रसल लेंगे, अदरवाइज हम इन तीनों में से किसी को तो चूज़ करना ही पड़ेगा। पहले बॉलिंग पे चलते हैं, ठीक है। बॉलिंग पे हमें कौन चाहिए? लिटल हमें चाहिए, क्योंकि लिटल नाम है लेकिन काम जायंट करते हैं, विकेट लेते हैं, कैचेस भी दो पकड़ लिए लास्ट मैच में, ठीक है। वाइन पार्नल को लिया है यार, वेन पार्नल को क्यों लिया पीयूष भाई? टेंथ ओवर इन्होंने डाला था दोस्तों, थोड़ी सी हार्ड हिटिंग भी करने के लिए जाने जाते हैं, तो ले लिया इनको। जुनैद सिद्दीकी विकेट लेके गए, खराब नहीं है, यूएई के तगड़े फास्ट बॉलर हैं, इस वर्ल्ड कप में भी अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, फाइफर भी निकाला हुआ था मुझे याद है, ठीक है। आई थिंक वो वार्म अप मैच में था, बट स्टिल कंसिडरिंग की इंपॉर्टेंट है, बताना इंपॉर्टेंट है। तबरेज़ शम्सी स्पिन बॉलर चल रहे हैं टूर्नामेंट में, मैंने इनको लिया। टॉम हेल्म को मैं वैसे ही नहीं छोड़ूंगा भाई, एट्थ और टेंथ ओवर लास्ट मैच में इन्होंने किया था, यही टाइम था जब मैक्सिमम विकेट जाती हैं, सो इनको टीम में रख लिया। जहूर खान ने थर्ड और नाइन्थ ओवर डाला था, बहुत पूरा पूरा एक एक मैच देखा है, एक एक बॉल देखिए दोस्तों, ऐसे रिजल्ट अच्छे नहीं आ रहे, तो ये याद है किसने कब ओवर किए थे। जहूर खान को मैं नहीं रख रहा हूँ टीम में, मैं हर किसी को नहीं ले सकता इनके टीम से। बॉलिंग में मैंने शम्सी को रखा, लिटल को रखा, हेल्म को रखा ऑलरेडी, बाकी जुनैद सिद्दीकी, जहूर खान, यूएई के ना अगर आप दो मुझसे पूछोगे फास्ट बॉलर जो बेस्ट हैं करंट डेट में, यही दो बेस्ट है, जहूर खान और जुनैद सिद्दीकी, बट दोनों को मैंने अभी नहीं रखा। मोहम्मद इरफान फर्स्ट फ्लोर से आएंगे बॉलिंग करने, देखते हैं इनके सामने कौन होंगे। नॉर्दर्न वॉरियर्स के बॉलर आएंगे तो सामने होंगे डेक्कन ग्लेडिएटर्स के टॉम कोलर कैडमोर और डेक्कन ग्लेडिएटर्स के ही जेसन रॉय। तो मैं अभी ज़्यादा पंगे नहीं ले रहा, दोनों ओपनर लिए हैं तो मैं मोहम्मद इरफान को नहीं रख रहा हूँ। बाकी के बॉलर्स में यहाँ पे अभिमन्यु मिथुन है और सुल्तान अहमद, क्रिस ग्रीन अभी नहीं खेलने वाले, इनकी जगह ही मार्क दयाल आए हैं। ल्यूक वुड हो सकता है दोस्तों इस मैच में खेल जाएं। ऐसी टीम डेक्कन ग्लेडिएटर जो पहले ही ओडियन और वीस को बॉलिंग नहीं दे रही, अगर उसमें ल्यूक वुड जुड़ जाते हैं तो और ओवर के चांसेस मुझे खराब होते दिख रहे हैं। सो अगर ल्यूक वुड खेल रहे हैं, मैं ल्यूक वुड को डायरेक्टली टीम में रख लूँगा। तो अभी के लिए I am not so sure खेलेंगे कि नहीं, ठीक है। Then Rayad Emrit, Zaheer Khan जो कि स्पिन गेंदबाज है, और गस एटकिंसन इंग्लैंड के फास्ट बॉलर, इंग्लैंड के लिए खेले नहीं है लेकिन लोकली वहाँ खेलते हैं इंग्लैंड में, ठीक है।
बाकी यहाँ पे मैंने अब देखो दो प्लेयर की चॉइस करनी है जिसमें से एक ऑलराउंडर बैठेगा। ऑलराउंडर में फ़िलहाल मैंने ओडियन स्मिथ को लिया है, मैं डेविड वीस को नहीं ले पाऊंगा भाई। वैसे डेविड वीज ने एक ओवर भी किया था और बल्लेबाजी भी ओडियन स्मिथ से ऊपर करी थी, आप लेना चाहो ले सकते हो। अब आप पास लियाम डॉसन की ऑप्शन है या फिर आप पास ऑप्शन है किनार्ड लुइस की, ठीक है। ये दो में से आप किसी को भी चूज़ करना चाहो कर सकते हो। मैं फाइनली अभी किनार्ड लुइस के लिए गया हूँ। Basically top three of both teams I have covered, but वही बात है मुझे ये इतने कंसिस्टेंट नहीं लगते। एक्चुअली टॉप थ्री नहीं कह सकता क्योंकि रोवमैन पॉवेल हो सकता है नंबर चार पे आए और उस्मान नंबर थ्री पे आए, डिपेंड्स ऑन सिचुएशन। अगर दोनों ओपनर चलेंगे तीन चार ओवर तो सीधा पॉवल आएंगे। सीवीसी के तौर पे दोस्तों यहाँ पे जो मुझे बेस्ट विकल्प दिख रहे हैं, मैंने कप्तानी तो अपनी पुरान को दी है। वाइस कैप्टनसी के लिए मैं यहाँ पे टॉम हेम सोच रहा था, पार्नेल सोच रहा था, ओडियन स्मिथ को क्योंकि भाई इतना ओवर नहीं मिल रहा तो कह नहीं सकते, लेकिन वीसी के एक ऑप्शन रोवमैन पॉवेल भी हैं। सो अभी कप्तानी मैंने निकोलस पुरान और वीसी मैंने रोवमैन पॉवेल को बनाया है। एक ऑप्शन आपके लिए पार्नेल या टॉम हेम भी है। ये मैच मुझे उतना खास नहीं दिख रहा, रिस्की है, ना ही इसमें मुझे कोई डिफरेंशियल ऑप्शन मिले। जैसे हमने फेबियन एलन को कप्तान किया था, हमने इमाद वसीम को कप्तान किया था, हमने प्रिटोरियस को वीसी किया था, कोई मुझे वैसा ऑप्शन रिलायबल सा दिख नहीं रहा। तो ये जो है मेरी टीम है, उम्मीद करता हूँ इससे आपको कुछ हेल्प होगी मेरी वीडियो से, आप कुछ अच्छा करें इस मैच में। आज आपके लिए श्रीलंका अफगानिस्तान का भी वीडियो आया, इंडिया न्यूजीलैंड का भी आया। मेहनत अच्छी लगे तो एक लाइक भी कर दो। कल भी दो टी टेन के वीडियो आए थे। कमेंट करो, शेयर करो, लाइक करो और दोस्तों से कहो टेलीग्राम में आ जाओ cric11forecast के, ठीक है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का।